अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम क्लास सिक्स की साइंस का जो चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं वो है करेक्टरिस्टिक ऑफ लिविंग थिंग्स, यानी जानदारों की खसूसियात। इस चैप्टर में सबसे पहली चीज़ जो हम समझेंगे वो है बायोलॉजी। बायोलॉजी क्या है? बायोलॉजी ग्रीक ज़बान का वर्ड है जो दो ग्रीक वर्ड्स बायोज और लोगोस से मिलकर बना है। Bio means life and logos means study. इस तरह से देखा जाए तो बायोलॉजी की क्या डेफिनेशन बनेगी? Biology is the branch of science that deal with the study of living organism या लाइफ, यानी ज़िंदगी की स्टडी हम जिस शाख में करते हैं वो बायोलॉजी कहलाती है। बायोलॉजी की टू मेन ब्रांचेज हैं। Number one botany, botany study है प्लांट्स की। Number two zoology, zoology study है एनिमल्स की। अगला हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है करेक्टरिस्टिक ऑफ लिविंग थिंग। जानदारों की मखसूस करेक्टरिस्टिक या खसूसियात होती हैं जिसकी बुनियाद पर उन्हें नॉन लिविंग थिंग से डिस्टिंग्विश किया जाता है। उनमें जो सबसे पहला करेक्टरिस्टिक है वो है सेलुलर स्ट्रक्चर। सेलुलर स्ट्रक्चर तमाम जानदार ये का जो बिल्डिंग ब्लॉक है वो है सेल, यानी वो एक सेल से जैसे ही एक सेल वजूद में आता है ज़िंदगी की इब्तिदा हो जाती है। इस तरह से देखा जाए सेलुलर स्ट्रक्चर की बुनियाद पर जानदारों की दो बड़ी कैटेगरीज हैं। Number one unicellular organism, number two multicellular organism. वो तमाम जानदार जो एक सेल से बने हैं यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स कहलाते हैं। इसके एग्जाम्पल में आएगा अमीबा, पैरामीशियम, बैक्टीरिया, ईस्ट। ये तमाम के तमाम एग्जाम्पल्स हैं यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म यानी एक सेल से बने हुए जानदारों की। अगली कैटेगरी है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। वो तमाम जानदार जो एक से ज़्यादा सेल्स से बनते हैं वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स कहलाते हैं। For example man, cat, dog. अगर प्लांट के हवाले से देखा जाए पाइन, रोज़, ये तमाम के तमाम एग्जाम्पल्स हैं मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स की। जानदारों का अगला करेक्टर जो है वो है मूवमेंट यानी हरकत। तमाम जानदार हरकत करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते हैं या डिस्टेंस कवर करते हैं, लेकिन प्लांट ऐसी मूवमेंट ज़ाहिर नहीं करते। प्लांट की मूवमेंट मखसूस होती है, वो अपनी जगह पे फिक्स रह के हरकत ज़ाहिर करते हैं। फॉर एग्जांपल रूट्स की मूवमेंट जो है वो ज़मीन की तरफ होती है और शूट की मूवमेंट स्टेम शूट की मूवमेंट एयर की तरफ होती है, अपर डायरेक्शन में होती है। दूसरा करेक्टर जो है वो है सेंसिटिविटी। सेंसिटिविटी यानी हसासियत। तमाम जानदारों में सेंसिटिविटी या हसासियत पाई जाती है। एनिमल प्लांट्स में भी सेंसिटिविटी पाई जाती है। आपकी बुक में इसकी एग्जांपल है टच मी नॉट या छुई मुई का पौधा। जैसे ही उसके नज़दीक फिंगर लेके जाएंगे तो उसके लीव्स जो है वो खुद ब खुद बंद हो जाते हैं। ये सेंसिटिविटी है करेक्टर, ये प्लांट का करेक्टर है। इसके अलावा सेंसिटिविटी एनिमल्स में भी पाई जाती है। सेंसिटिविटी के हवाले से देखा जाए तो तमाम जानदार रिस्पॉन्स ज़ाहिर करते हैं जब कोई चीज़ उन्हें स्टिमुलेट करती है यानी तरगीब देती है। इसी हवाले से देखा जाए तो एग्जाम्पल देती हूँ कि जैसे लाइट, लाइट जैसे ही हमारी आइज़ पे पड़ती है, तेज़ लाइट हमारी आइज़ पे पड़ती है तो क्या होता है, हमारी आइज़ जो है वो ब्लिंक करने लगती है, झपकने लगती है तेज़ी से।
तो ये सेंसिटिविटी ज़ाहिर करती है हमारी आइज़ किसके रिस्पॉन्स पर? स्टिमुलाई के रिस्पॉन्स पर। ये करेक्टर है सेंसिटिविटी एनिमल्स का। अगला करेक्टर है न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन का मतलब होता है ग़िज़ाइयत। तमाम जानदारों को ज़िंदा रहने के लिए ग़िज़ा की ज़रूरत होती है और न्यूट्रिशन के हवाले से जानदारों की पहली जो है दो कैटेगरीज बनाई गई हैं। पहली कैटेगरी ऑटोट्रॉफ है, यानी वो जानदार जो अपनी ग़िज़ा ख़ुद तैयार करते हैं, ऑटोट्रॉफ कहलाते हैं। उसकी एग्जाम्पल में आएंगे प्लांट्स। प्लांट्स अपनी ग़िज़ा ख़ुद तैयार करते हैं और जिस अमल के ज़रिए अपनी ग़िज़ा तैयार करते हैं वो फोटोसिंथेसिस कहलाता है। फोटोसिंथेसिस होता कैसे है कि प्लांट्स जो है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर जो है आपस में मिलते हैं क्लोरोफिल और सूरज की रोशनी की मौजूदगी में। क्लोरोफिल ग्रीन कलरिंग सब्सटेंस है जो लीफ में वाफिर मिकदार में पाया जाता है। तो फिर इसके नतीजे में क्या होता है, ग्लूकोज का मॉलिक्यूल बनता है, ये फूड मॉलिक्यूल है प्लांट का, और ऑक्सीजन गैस रिलीज़ होती है। ये पूरा अमल फोटोसिंथेसिस कहलाता है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का मिलना और ग्लूकोज और ऑक्सीजन का बनना फोटोसिंथेसिस कहलाता है। अब एनिमल्स के हवाले से न्यूट्रिशन देखी जाए तो तमाम के तमाम एनिमल कंज्यूमर होते हैं, यानी अपनी ग़िज़ा कंज्यूम करते हैं, दूसरों पर डिपेंड करते हैं, ख़ुद तैयार नहीं करते। इस तरह से देखा जाए तो एनिमल्स की तीन कैटेगरीज बनती हैं। सबसे पहली कैटेगरी हर्बीवोरस एनिमल्स की है। हर्बीवोरस एनिमल्स वो जानदार होते हैं जिनकी ग़िज़ा में प्लांट शामिल है, यानी प्लांट ईटिंग एनिमल को हर्बीवोरस एनिमल कहेंगे। एग्जाम्पल है cow, cat, buffalo, sheep, rabbit, elephant, ये तमाम के तमाम एग्जाम्पल है हर्बीवोरस एनिमल्स की। अगली जो कैटेगरी है वो है कार्निवोरस एनिमल्स। कार्निवोरस एनिमल्स वो एनिमल्स हैं जिनकी ग़िज़ा में फ्लैश यानी गोश्त शामिल है, उन्हें हम कार्निवोरस एनिमल्स कहेंगे। जैसे है लॉइन, वुल्फ, लीपर्ड। और एग्जांपल्स दें तो उसमें है कैट, डॉग, ये तमाम के तमाम कार्निवोरस एनिमल्स हैं। लास्ट कैटेगरी जो न्यूट्रिशन के हवाले से है एनिमल्स की वो है ओमनीवोरस एनिमल्स। वो एनिमल्स जिनकी ग़िज़ा में गोश्त और पौधे दोनों शामिल हों उन्हें ओमनीवोरस एनिमल्स कहेंगे। एग्जाम्पल मैन एंड बेयर, ये बेस्ट एग्जाम्पल्स हैं किसकी, ओमनीवोरस एनिमल्स की। स्टूडेंट्स, आज हमने कैरेक्टरिस्टिक पढ़े न्यूट्रिशन तक। इंशाल्लाह अपनी नेक्स्ट क्लास में आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you for watching.